नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल प्राचीन ज्ञान में। दोस्तों, सावन के मंगलवार की ही बात कुछ अलग होती है, क्योंकि दोस्तों सावन माह में जितने भी मंगलवार पड़ती हैं इसमें सभी मेरे माता बहनें मंगला गौरी व्रत रखती हैं, अर्थात माता गौरी को प्रसन्न करने के लिए मंगलवार के दिन मंगला गौरी व्रत रखी जाती है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को सावन के मंगलवार के दिन किए जाने वाले कुछ ऐसे उपाय बताऊंगा, कुछ ऐसे प्रयोग बताऊंगा जो कि आपके जीवन को दोस्तों रंग से राजा बना देगा। और दोस्तों आपके जीवन में कैसा भी परेशानी चल रहा, कष्ट चल रहा, चल रहा, तत्काल उस समस्या से आपको निजात मिलेगा। सर्वप्रथम तो दोस्तों मंगलवार जो सावन के महीने में पड़ते हैं उसमें सर्वप्रथम तो आपको माता गौरी का आशीर्वाद प्राप्त होता है, हनुमान जी महाराज के होता है, और माता गौरी के ही पुत्र मंगल ग्रह का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। मंगल ग्रह भगवान हनुमान जी महाराज के पसीने से उत्पन्न हुआ है, चूंकि पसीने से उत्पन्न होने के कारण ये माता गौरी के पुत्र भी कहे जाते हैं। तो मंगल की जो प्रकृति है उग्र मानी जाती है। बर्बाद होने से अगर मंगल आपको बचा ले तो दोस्तों जीवन में आपको खूब तरक्की प्राप्त होता है। मंगलवार को ये पांच काम है जिसे भूल करके किसी भी व्यक्ति को नहीं करना चाहिए, और खास करके सावन के मंगलवार के दिन अगर आप ये पांच काम करते हैं दोस्तों आपको भी नरक में जगह नहीं मिलेगा। और इसी के साथ दोस्तों, दोस्तों अगर आपके मंगल ग्रह कमजोर हो जाएं तो आपको फिर कभी भी सफलता नहीं मिलेगा। जिस भी क्षेत्र में जाइए आपको असफलता हासिल होगा। दोस्तों आपके ही लोग खूब उन्नति करेंगे, आपके घर के लोग खूब उन्नति करेंगे, लेकिन आपका अध्यात्म उन्नति नहीं हो पाएगा। इसके पीछे अनेक पौराणिक कथा भी है। मंगल जिस पर प्रसन्न हो जाए उनको खूब धन देते हैं, और मंगल जिन पर रुष्ट हो जाए, मंगल की स्वाभाविक स्वभाव है, मंगल जल्दी रुष्ट भी होता है और जल्दी प्रसन्न भी होता है। मंगल को प्रसन्न करना बहुत ही आसान है। मंगल कब प्रसन्न होते हैं? जब हनुमान जी महाराज आपके ऊपर में प्रसन्न होते हैं, माता गौरी प्रसन्न होती हैं। तो दोनों को प्रसन्न करने का उपाय बताऊंगा, माता गौरी को, हनुमान जी महाराज को, और इसी के साथ ही दोनों को प्रसन्न करेंगे तो मंगल ग्रह आपके स्वतः ही मजबूत हो जाएंगे, आपके जीवन में धन ऐश्वर्य सबकी प्राप्ति होगा। इस मंगलवारी उपाय जरूर करना, आपको खूब लाभ मिलेंगे। वीडियो को स्किप करके मत जाना दोस्तों, मैं आप लोगों को घिसे पीटे जानकारी नहीं बताऊंगा, मैं नवीन जानकारी बताऊंगा, जिस जानकारी से आपका भला होगा, आपके घर परिवार के लोगों का भला होगा। कुछ विशेष जानकारी दोस्तों, मंगलवार के दिन जमीन का लेन देन करने से बचना चाहिए, क्योंकि जो मंगल है भूमि पुत्र कहे गए, अर्थात जब भगवान शंकर के एक बूंद पसीने जब भूमि पर पड़ी तो उससे मंगल ग्रह उत्पन्न हुआ, और भूमि पे पड़ने के कारण ये माता धरती के पुत्र है। इसलिए जमीन का लेन देन मंगलवार के दिन नहीं करना चाहिए। मिट्टी की खुदाई भी मंगलवार के दिन नहीं करना चाहिए, इससे मंगल दोष लगता है। काले वस्तु खरीद करके घर में नहीं लाना चाहिए, क्योंकि काले रंग शनि का प्रतीक है। शनि और मंगल ये दोनों एक दूसरे के घोर शत्रु था दोस्तों, ये दोनों ये दोनों एक दूसरे के इनके नहीं बनते आपस में। मांस मदिरा का सेवन करने से भी मंगलवार के दिन बचना चाहिए। और चूंकि सावन का महीना भी चल रहे हैं दोस्तों, और इस साल खलमास भी है जिसे हम पुरुषोत्तम मास बोलते हैं, और अभी जो मंगलवार पड़ेंगे खलमास पुरुषोत्तम मास के हैं। तो दोस्तों अगर ये मंगलवार के दिन कुछ उपाय करेंगे, कुछ क्रिया करेंगे, तो इससे भगवान विष्णु का भी आशीर्वाद प्राप्त होगा, क्योंकि अधिक मास के स्वामी भगवान विष्णु भी कहे गए हैं। और मांस मदिरा सेवन करने से बिल्कुल ही परहेज करना है, खास करके सावन के महीने के मंगलवार के दिन, अन्यथा आप बहुत बड़ा पाप के भागीदारी हो सकते हैं, आपके सारे जीवन बर्बाद हो सकते हैं। मंगलवार के दिन पैसों का लेन देन करने से भी बचना चाहिए। और मंगलवार को जैसे कि अगर आप किसी को कर्जा देते हैं तो वह कर्जा वापस मिलने में बहुत परेशानियां आती हैं, इसलिए कोशिश करना मंगलवार के दिन किसी को कर्जा ना दे, चाहे वह सावन के मंगलवार हो, चाहे किसी भी महीने का मंगलवार हो, मंगलवार के दिन पैसे का लेन देन कदापि मत करना। और बाल नाखून है इत्यादि मत कटवाना, शेविंग वगैरह भी नहीं करवाना चाहिए, इससे मंगल दोष लगता है। मंगल दोष लगता है तो माता बहनों को कहना चाहूंगा, अगर आप अपने बाल काटते हैं, नाखून काटते हैं, या फिर कोई ऐसे मेरे भाई हैं जिनके पुत्र हैं, अगर वो बाल नाखून काटते तो उनके जीवन में कष्ट तो आते नहीं, लेकिन मंगल जिनके कमजोर होते उनके पुत्र और उनके पति को बहुत तकलीफ देता है। इसलिए माता बहनें, अगर आप अपने पति की खूब उन्नति करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो बाल नाखून मत काटना और जो पुरुष हैं सेविंग मत बनवाना। मंगलवार के दिन अगर आप सेविंग करते हैं तो आपके जो पुत्र हैं, बच्चे घर में, उनका अध्यात्म उन्नति रुक जाता है। रक्त संबंधी अनेक प्रकार की बीमारी होते, चर्म रोग की बीमारी होता है, और स्वयं भी दाढ़ी इत्यादि ना बनवाना। तो इस वीडियो में जानते हैं कि मंगलवार के दिन कौन से ऐसे उपाय किया जाए जिससे हमारे अध्यात्म उन्नति हो। मंगलवार के दिन अगर आप कुछ उपाय करते हैं दोस्तों, आपको खूब तरक्की मिलता है, जीवन में आपको बहुत सारे भौतिक सुखों की आनंद की प्राप्ति होती है, स्वतः आपके जीवन में धन ऐश्वर्य आना शुरू हो जाते हैं। वीडियो में जानकारी बताने से पहले सभी लोगों से निवेदन करना चाहूंगा, अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, कमेंट बॉक्स में जय हनुमान जी जरूर लिखना। और हाँ दोस्तों, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों जब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो हमारे मेहनत सार्थक होती है और हमें भी मोटिवेशन मिलता है। दोस्तों हमारे जो वीडियो है वो सार्थक होता है। तो मंगलवार के दिन सर्वप्रथम जितने भी हमारे वीडियो को देख रहे हैं दर्शक, सभी लोगों को कहना चाहूंगा, मंगलवार के दिन आप अपने भोज्य सामग्री में, जी मंगलवार के दिन जो आप भोजन करते हैं भोज्य सामग्री में लाल कलर के वस्तु का प्रयोग जरूर करना। दोस्तों लाल कलर मंगल का प्रतीक होता है, हनुमान जी का प्रतीक होता है, मंगला गौरी का प्रतीक होता है। तो मंगलवार के दिन अगर लाल कलर के मसूर का दाल आप अपने घर में बनवाते हैं और इस मसूर की दाल को बनवाने के बाद सर्वप्रथम तो इस मसूर की दाल को गौ माता को भेंट करते हैं एक तुलसी के पत्ते डाल करके, तो दोस्तों इसे अगर गौ माता खा ले, ग्रहण कर ले, तो समझ जाना उसी टाइम से आपके जीवन में अध्यात्म उन्नति होना शुरू हो जाएंगे। अगर धन आने का मार्ग घर में बंद हो चुका है, कर्जे का भार है, ये उपाय अगर आप पांच मंगलवार करेंगे तो दोस्तों आपके जीवन में कर्जे का भार उतर जाएंगे। अगर आप ये उपाय करेंगे, लाल कलर के मसूर अगर आप, आप अपने घर में मंगलवार के दिन बनवा करके खाना शुरू करते हैं, घर के सभी लोगों को खिलाना शुरू करते हैं, तो आपके घर परिवार के सभी लोग खूब अध्यात्म उन्नति करेगा। दोस्तों ये ज्योतिष उपाय है, अर्थात दोस्तों जो ज्योतिष उपाय हैं इसके प्रभाव तीव्र एवं तीक्ष्ण होते हैं। मसूर की जो दाल है मंगल, मंगल का प्रतीक है, अर्थात दोस्तों जो मसूर की दाल है ये मंगल ग्रह को समर्पित है लाल कलर होने के कारण। मंगलवार के दिन कुछ ऐसे सामग्री है जिसे छोटे बच्चे को दान करते हैं, इससे भी अध्यात्म उन्नति होता है। जैसे छोटे बच्चे को लाल कलर की चॉकलेट अगर आप दान स्वरूप खिलाते हैं या फिर बच्चे स्वरूप खिलाते हैं तो इससे हनुमान जी महाराज और मंगल और माता गौरी ये तीनों का आशीर्वाद खूब प्राप्त होता है। दोस्तों इस वीडियो में जानते हैं अब मंगलवार के दिन किए जाने वाले चमत्कारिक टोटका के बारे में। तो बेल के पत्ते का माला बनाना है मंगलवार के दिन, चूंकि दोस्तों सावन के पूरे महीने भर हम भगवान भोलेनाथ को बेल के पत्र चढ़ाते हैं और उन्हीं के स्वरूप जो उनके ग्यारहवां रुद्र स्वरूप हनुमान जी महाराज को कहे जाते हैं, तो बेल के पत्ते का माला बना लीजिए। माला के भी इसमें कोई ऐसे नहीं है नियम कि आप पांच ले, दस ले, इक्कीस ले, जो आपको बन पड़े बेल के पत्ते का माला बना लीजिए। और प्रत्येक बेल के पत्ते पर सफेद चंदन या रक्त चंदन से राम जरूर लिखना है और बेल के पत्ते का माला बनाना है और हनुमान जी महाराज को किसी भी हनुमान मंदिर में जाकर के पहना देना है। एक ही उपाय से जीवन में एक ही दिन ये उपाय सोमवार ए, मंगलवार के दिन करना है सावन के महीने में। दोस्तों इस उपाय से एक हजार एक परसेंट आपकी इच्छा की पूर्ति होगा। जो आपने इच्छा, इच्छा सोच करके रखे हैं और आपकी इच्छा पूर्ण नहीं हो पा रही दोस्तों, वह इच्छा शीघ्र पूर्ण हो जाएगा, इसमें संदेह बिल्कुल नहीं है। यह प्रथम उपाय है और इस उपाय से आपके मंगल ग्रह भी मजबूत बनेगा, विवाह में विलंब आ रही वो भी दूर हो जाएंगे, कर्जे का भार उतर जाएंगे, इच्छित नौकरी चाहिए उसका भी प्राप्ति होगा। अर्थात दोस्तों मनोकामना पूर्ति करने के लिए उपाय रामबाण साबित होता है। शत्रु से परेशान है तो मंगलवार के दिन, सावन के मंगलवार के दिन राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करना, राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करना, तत्काल आपको शत्रु से छुटकारा मिलेगा। नेक्स्ट आप प्रयोग सुनिए दोस्तों, तिल के लड्डू अगर मंगलवार के दिन किसी काम में रुकावट आ रही है, आप चाहते हैं कि उस काम में आपको रुकावट ना आए, वह काम आपके शीघ्र बन जाए, चाहे वह धन की ही रुकावट हो, चाहे विद्या की रुकावट हो, चाहे जमीन जायदाद की रुकावट हो, अगर किसी काम में रुकावट आ रही है तो तिल का लड्डू गरीब व्यक्ति में एवं ब्राह्मणों में बांटना शुरू कर देना। केवल एक ही मंगलवार के दिन बांटना, अगर आपके काम में रुकावट आ रही है वह दूर हो जाएंगे। ये ज्योतिष उपाय बहुत ही तीव्र रूप से काम करते हैं।
मनोकामना पूर्ति है, धन की प्राप्ति है, इच्छा की पूर्ति है, सारी कष्ट है, इससे छुटकारा पाना चाहते तो मंगलवार के दिन लाल पुष्पा हनुमान जी महाराज को भेंट कर देना। पांच प्रकार के लाल पुष्पा मंगलवार के दिन हनुमान जी महाराज को भेंट करना है तो मनोकामना की पूर्ति होगा, धन की प्राप्ति होगा, इच्छा की पूर्ति होगा, सारी कष्ट भी दूर होगा। दोस्तों अगर आपके जीवन में बहुत ही ज्यादा परेशानी है, ऐसे परेशानी जिसका कोई हल ही आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो मंगलवार के दिन हनुमान जी महाराज को बीड़ा का पान चढ़ा देना। बीड़ा पान चढ़ाने से हनुमान जी महाराज न केवल आपके बीड़ा को हरेंगे, आपके परेशानी को हरेंगे, बल्कि आपके शत्रु का भी सर्वनाश कर देंगे। घोर परेशानी हो तो एक हजार आठ बार किसी भी हनुमान मंदिर में जाके श्री राम जय राम जय जय राम इस मंत्र का जाप करना। दोस्तो घोर परेशानी विपत्ति से हनुमान जी महाराज आपको उबार लेंगे, या फिर जय श्री राम इस मंत्र का एक हजार आठ बार पाठ करना, तत्काल लाभ मिलेंगे। उसी टाइम दोस्तों जैसी एक हजार आठ आपके ये मंत्र पूर्ण हो जाएंगे, ये पाठ पूर्ण हो जाएंगे, आपको तत्काल रिजल्ट मिलेंगे। देखिए हनुमान जी बाबा बहुत ही सौम्य है, बहुत ही इनके स्वभाव कोमल है। हनुमान जी महाराज को दोस्तों हम नारियल की ही तरह समझते हैं। जिस प्रकार नारियल ऊपर से कठोर होती है लेकिन अंदर से बहुत मुलायम होती है, उसी प्रकार हनुमान जी महाराज के भी जो स्वभाव है बहुत ही एकदम साधारण है। अब जानते हैं कि मंगलवार के दिन माता गौरी को प्रसन्न किस प्रकार से किया जाए। क्योंकि मंगलवार के दिन माता बहनें मंगला गौरी व्रत भी रखती है सावन के महीने में। तो अगर आप हनुमान जी महाराज के साथ साथ माता गौरी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो बेल वृक्ष के नीचे में शाम के समय में थोड़ी सी लाल सिंदूर डाल करके घी का दीपक जलाना और घी का जो दीपक है उसमें थोड़ी सी आपको सिंदूर डाल देना और बेल की जड़ पर संध्या काल के समय थोड़ी सी आपको सिंदूर लगा देना है, सिंदूर चढ़ा देना है, एक लोटा जल डाल देना है, थोड़ा सा आपको सिंदूर लगा देना है, एक घी का दीपक जला देना है। एक ही उपाय से माता गौरी प्रसन्न हो जाएंगी, क्योंकि दोस्तों बेल के वृक्ष को माता गौरी का स्वरूप माना जाता है और उस पूरे सावन के महीने में भगवान भोलेनाथ एवं माता गौरी बेल के वृक्ष पर वास करते हैं। इसलिए दोस्तों मंगलवार के दिन अगर आप ये उपाय करेंगे या प्रयोग करेंगे खूब लाभ मिलेंगे, माता गौरी का आशीर्वाद प्राप्त होगा, हनुमान जी महाराज के आशीर्वाद प्राप्त होगा। ये जानकारी बहुत ही साधारण है। और दोस्तों बेल के वृक्ष को इस दिन स्पर्श करना ना भूलना। अगर बेल के वृक्ष को इस दिन स्पर्श करेंगे तो आपको दोस्तों खूब धन की लाभ होगा, आपके जीवन के जो पूर्वकृत जो कर्म है वह भी कट जाएंगे, पाप वह भी कट जाएंगे, क्योंकि दोस्तों बेल के वृक्ष पर माता का वास होता है। तो आशा करता हूं कि दोस्तों सावन के मंगलवार के दिन जो किए जाने वाले उपाय बताए हूं, इस उपाय से आपको जरूर लाभ मिलेंगे। दोस्तों यह जानकारी कैसा लगे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और दोस्तों इस जानकारी को अपने घर परिवार वालों में आगे शेयर करना न भूलना और कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल के साथ जय श्री राम लिखना। दोस्तों आपकी सारी कष्ट, आपकी सारी परेशानी को हनुमान जी महाराज स्वयं हरेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।